आइए दोस्तों, आज की क्लास में बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे करियर वर्सेस लव, क्योंकि कई बार हम करियर बनाते टाइम ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं, उससे कैसे निकला जा सकता है, क्या वो अपने लिए अच्छी सिचुएशन थी या नहीं थी। यानी कि हम बात कर सकते हैं Love vs career. अगर आपको बोला जाए आप लव और करियर में से किसे चुनेंगे, 99% लोग या उससे भी ज्यादा लोग कहेंगे आप अपने करियर पर ध्यान दें, ये अपने आप मिल जाएगा। लेकिन ये बहुत खास चीज थी। हो सकता है आपको किसी से इतनी ज्यादा अटैचमेंट हो जाए, उसके बाद इसका कोई मीनिंग ही नहीं रह, रह जाए, या फिर आपने जितनी ऊंचाई चाही है जिंदगी में उतनी ऊंचाई तक आप गए हैं, लेकिन आपका पार्टनर सही नहीं है, तो उस करियर का क्या फायदा है, आपका जीवन तबाह हो सकता है। देखिए, पहले डिस्कशन करते हैं, हम डिस्कशन करेंगे बॉयज का और गर्ल्स का। अगर आप गर्ल्स हैं तो कैसे करना चाहिए, बॉयज है तो कैसे करना चाहिए, आप पेरेंट्स हैं तो कैसे डील कर सकते हैं। मैं आपको एक क्राइटेरिया दूंगा, सच्चाई क्या है वो आप आइडिया लगा सकते हैं। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है या फिर आप कोई भी सजेशन देना चाह रहे हैं, आपको ये बातें अच्छी नहीं लगी है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखना, अगर मान लीजिए आपने बहुत ज्यादा ऊंचाई अपने जीवन में पाई है, आपके पास बहुत ज्यादा पैसा है, मान लीजिए मनी है या इज्जत है, शोहरत है, कुछ भी है, लेकिन अगर आपकी लव लाइफ खराब है, आपकी वाइफ या हस्बैंड बोलो या फिर उनसे रिलेटेड मतलब उनके पेरेंट्स जो सही नहीं है, तो आप इस चीज़ का क्या फ़ायदा उठाएंगे? क्योंकि लास्ट में एक ही बात आती है, अपनी एक लाइफ है और हमें ये लाइफ बहुत अच्छे तरीके से जीनी है, जीवन बहुत अच्छे से बिताना है, यही तो मतलब है, खुशी से जीवन बिताना है। हमने जन्म लिया है, एक दिन हम मर जाएंगे, मरने तक और जन्म लिया है वहां से इसके बीच का सफर है वो हमें तय करना है। ठीक, ये बात क्लियर है। अगर मान लीजिए सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आ रही है गर्ल्स में, अगर आप गर्ल्स हैं तो आपको क्या करना चाहिए, करियर वर्सेस लव क्या कर सकते हैं? तो इसमें अपने पेरेंट्स का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, बहुत ज्यादा। पेरेंट्स पूरा नहीं लिखेंगे, हम लिख लेते, कोई बात नहीं। बहुत खास रोल होता है। कैसे हो सकता है मैं बताता हूं। मान लीजिए आपको किसी से लव हो गया, हो सकता है वो सेम कास्ट में हो, हो सकता है वो डिफरेंट कास्ट में हो। पहली बात मैं बता दूं आपको, कास्ट पे आप ना जाएं। अगर आप एजुकेटेड हैं तो आप कास्ट पे जा ही नहीं सकते। अगर आप कास्ट पे गए हैं तो इसका पहला मतलब तो यही है कि आप एजुकेटेड नहीं हैं। क्यों देखना, अगर मान लिया आप अपनी गर्ल्स की शादी करना चाहते हैं, लड़की की शादी, बेटी को बिहाना चाहते हैं, तो आप क्या चाहेंगे, उसके पास बहुत सारा पैसा हो, धन दौलत हो।
यानी कि जो अमाउंट आपके पास है या आप इस लड़की को दे रहे हैं और लड़के के पास मान लीजिए सौ एक्स है, जितनी यहां है उसे सौ गुणा है मान लीजिए, यानी कि ये है गर्ल की और ये है बॉय की। अगर आप इनकी शादी करवाना चाह रहे हैं केवल पैसे के लिए, तो आप ध्यान रहे, आपने यहां कास्ट नहीं देखा, आपने केवल यहां पर क्या देखा है, पैसा देखा है। यानी आपने अपनी लड़की किसी आदमी के साथ, किसी लड़के के साथ नहीं ब्याहनी चाहिए, किसी घर में नहीं। आपने केवल क्या देखा है, पैसा देखा है। अगर आपने पैसा देखा है ना, तो सामने वाले को अच्छे तरीके से पता है ये पैसे के लिए आई है, चाहे कितनी सुंदर हो, कितनी अच्छी हो, कितना अच्छा इसका करियर हो, ये एक दिन आपको उस पैसे की पावर गारंटेड दिखाएगा। अगर ये अच्छा है, ज्ञानी है, तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन आज के जमाने में अगर आपने इसको डायरेक्ट अप्रोच की है तो पैसे की पावर पक्का दिखाएगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो कभी ना कभी तो दिखाएगा। पहली बात यह है। और ऐसा भी हो सकता है गर्ल्स के पास मान लीजिए सौ एक्स है और इसके पास क्या है, अमाउंट है एक्स, पैसे है ये, इसके पास मान लीजिए सौ गुना है। मैंने थोड़ा डिफरेंस ज्यादा दिखाया है, डिफरेंस इसलिए ज्यादा दिखाया है ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। आपने इनको ऐसे किया है, यानी कि यहां पर आपकी लाइफ क्या है, एज ए बॉय है, और आपको किसी से इंटरेक्शन हुआ है या फिर अट्रैक्ट हुए हैं डायरेक्टली, तो क्या होगा, ये गर्ल ये बॉय। तो यहां पर डोमिनेटिंग पावर किसके पास है, गर्ल्स के पास है, तो इसकी जिंदगी यहां पर तबाह हो सकती है अगर ये किसी की या तो बातों में आती है या फिर अपनी मनी पावर दिखाना चाहती है, ऐसा हो सकता है। ये बात आप ध्यान रखें, इक्वलिटी होनी जरूरी है। अगर आप असल मायने में लव पे जा रहे हैं, आपने अपना पार्टनर सेलेक्ट किया है, तो एटलीस्ट एक ईयर आप लें, कम से कम एक साल लें, एक साल में वो कैसे बिहेव कर रहे हैं एक दूसरे को देखें, उसके बाद आप जा सकते हैं। पहली बात ये थी। दूसरी बात, पेरेंट्स की अगर हम बात करते हैं, अगर वो कास्ट देख रहे हैं या फिर वो केवल क्या देख रहे हैं, पैसा, कि मान लीजिए सेम कास्ट है, गरीब है और हो नहीं पा रहा, तो ये बात लिख के ले लेना, ध्यान रखना इस बात का। इस दुनिया में एक आदमी के लिए कि एक औरत बनी है और एक औरत के लिए एक आदमी बना है। अगर सही आदमी आपको मिला है, जो भगवान ने आपको दिया है, भगवान ने सेलेक्ट किया आपके लिए कि आप दोनों साथ में बिताएंगे, तो आपकी लाइफ अच्छी है अगर वो मिला है। अगर वो नहीं मिला है तो आपका जीवन तबाह हो जाएगा। अगर आपका जीवन खराब हो रहा है तो आप पैसे का क्या करेंगे?
क्यों? क्योंकि मान लीजिए ये सिचुएशन लेते हैं, ये गर्ल है, ये बॉय है, इसके भी पेरेंट्स होंगे, यहाँ पर लिख सकते हैं इसकी मदर और इसके फादर हो सकते हैं, ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर भी हो सकते हैं। तो मान लो इनके साथ इसकी अच्छी बनती है, दोनों की अच्छी बनती है, लेकिन ये भी तो इसको डिस्टर्ब कर सकते हैं। हो सकता है ये बोल दे कि इनसे हम अलग रहेंगे, लेकिन ध्यान रहे आप पेरेंट्स को कैसे अलग कर सकते हो अगर ये सही है तो। आप नहीं कर सकते, आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप केवल पैसे के लिए यहां जा रहे हैं या पेरेंट्स ने आपकी चॉइस नहीं पूछी है, डायरेक्ट वहां दिए हैं, तो पहली बात मैं पेरेंट्स के बारे में बता देता हूं, आपके पेरेंट्स इतने अच्छे नहीं बोले जा सकते, मेरे अकॉर्डिंग तो नहीं। मैंने कुछ बुक्स पढ़ी, उन बुक्स के अकॉर्डिंग में नहीं। या तो जो पेरेंट्स में से मान लीजिए आप अपने फादर की बात कर रहे हैं कि फादर नहीं मान रहे, मान लिया मदर मान गई, मदर मान जाती है, मदर सिचुएशन पता होती है मदर को तो मदर एक्सेप्ट कर लेती है काफ़ी हद तक, लेकिन फादर एक्सेप्ट नहीं करते, स्पेशली गर्ल्स के, कि बेइज्जती हो जाएगी, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, अगर आप बेइज्जती से डर रहे हैं, शादी के बाद कोई दिक्कत आ रही है, क्या आप इस चीज को सोल्व करोगे, क्या सॉर्ट आउट करोगे? कई बार नहीं करते हैं, कई बार कर भी लेते हैं। हम केवल कास्ट को देख के या पैसे को देख के, इन दोनों चीजों को देख के अगर अपने लड़की किसी लड़के के साथ छोड़ रहे हैं, यानी कि जीवन भर उसका साथ देने के लिए बोल रहे हैं कि ये साथ में रहेंगे, तो मेरे अकॉर्डिंग ये बात सही नहीं हो सकती, क्योंकि किसी भी टाइम पे कुछ भी हो सकता है। तो उस टाइम पे क्या होगा अभी आएंगे, थोड़ी देर में आएंगे। अब ये फादर कैसा रहा होगा, यानी कि पहले बात यह है कि फादर डोमिनेटिंग है किस पे, मदर पे। ये अपनी पूरी की पूरी पावर अपनी मदर पे दिखा रहा होगा। हो सकता है ऐसा कुछ भी हो सकता है, ये अच्छी नौकरी पे हो या फिर इसके पास पैसा हो, हो सकता है इसके पास पैसा कम हो। ये वाली सिचुएशन है, पहली सिचुएशन है, ये दूसरी, ये पहले। अगर इस सिचुएशन पे है तो जो आपकी लड़की है उसकी जिंदगी खराब है, उसकी जिंदगी तबाह हो जाएगी अगर ऐसा हुआ है। अगर लड़की मना कर रही और जबरदस्ती ऐसा किया जाता है तो ये बात सही नहीं है, क्योंकि ध्यान रहे एक ही पार्टनर आपको मिला है। अब बात ये भी बोलते हैं कि जोड़ियां तो भगवान बनाता है, कि भगवान ने जोड़ी बनाई है। अब मुझे एक बात बताएं, भगवान ने यह कहा था क्या कि मैं सेम कास्ट में करवाऊंगा? क्या ये बात बोल रही थी ना? ये केवल और केवल बात अपने इंडिया की है। अगर फॉरेन में आप कहेंगे कि लव मैरिज है या अरेंज मैरिज है, आधे लोगों को तो ये बात समझ में नहीं आएगी कि अरेंज मैरिज लव मैरिज कैसे, कास्ट नाम की कोई चीज कैसे, मतलब कैसे अरेंज करवा सकते हैं। देखो, आपने अपनी लड़की उस लड़के को दे दी है जिसको वो कभी जानती ही नहीं थी।
ठीक, और दूसरी तरफ आप लड़की को किसी भी लड़के से बात करने के लिए मना कर रहे हैं, यानी कि आप इसकी चॉइस पूछ नहीं रहे। इसका मतलब क्या है? फिर जोड़ियां भगवान ने कैसे बनाई है? वो जोड़ियां आपने बनाई है। उनकी जिंदगी अगर खराब हुई है ना, तो वो पेरेंट्स की वजह से हुई है। फादर भी हो सकता है, मदर भी हो सकती है। तो इस मामले में क्या होता है, ये लड़की इनकी फादर की बात नहीं मानती है, या कुछ टाइम के लिए इन्होंने मान ली है, शादी कर ली है, कुछ टाइम के बाद अगर ये सुसाइड करने जा रही है तो फिर लोग क्या कहेंगे, फिर जमाना क्या कहेगा। ठीक है, आप डर रहे हैं कि कास्ट अलग है या गरीब है, पैसा नहीं है, इसलिए हम लोगों की नज़रों में हम अपनी बेटी के लिए एक अच्छा घर देख रहे हैं। तो पहली बात यह है, आप लोगों के बारे में न सोचें। लोग डायरेक्ट ये बोलेंगे पैसे से बिहाई गई है लड़की, लड़के से नहीं बिहाई गई है। ये बात बिल्कुल आपके दिमाग में क्लियर हो। लोग बोलेंगे, आपके सामने नहीं, आपके पीछे बोलेंगे। तो लोग क्या बोलते हैं वो आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि जिंदगी आपको आपकी है और आपको ही जीनी है। लोग अच्छा कहें बुरा कहें आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अगर आपको फर्क पड़ रहा है, मान लीजिए आपके मुंह पे कह रहे हैं कि वो अच्छे हैं और आपकी पीठ के पीछे कह रहे हैं कि वो बुरे हैं, और दुनिया में अच्छा कहने वाले लोग कम हैं, बुरा कहने वाले लोग ज़्यादा हैं। इसलिए हमेशा अपना एक फ्रेंड रखें, कोशिश करें आपका एक फ्रेंड हो और वो फ्रेंड ऐसा हो जिसके साथ आप अपने दिल की सारी बात कह सकते हैं, भड़ास भी निकाल सकते हैं, और वो सारी की सारी बातें अपने तक सीमित रखता है, आउट नहीं करता बातों को, लीक नहीं करता है। लीक करना बहुत दिक्कत पैदा कर सकता है। तो वो एक ट्रस्टेड फ्रेंड अगर आपके पास है तो हो सकता है वो आपका लव भी हो सकता है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखें। आप जमाने के लिए इनके बारे में जा रहे हैं, अगर आपने सेम कास्ट में या फिर ज़्यादा पैसे में कम पैसे के साथ शादी करवाई है, अगर उनके रिलेशन में कोई दिक्कत आई है, क्या ज़माना उनके रिलेशन को ठीक करवाता है? क्या दुनिया उनके रिलेशन को ठीक करवाने जाती है? तो नहीं है। ठीक, दूसरी बात यह है, मान लीजिए कोई भी हीरो है या फिर हीरोइन है, हीरो लड़की के लिए मान लें हीरो और लड़की के लिए हीरोइन, मतलब नायक नायिका, फेमस है, एक्टर है, एक्टर जिसे हम बोलते हैं, या हीरोइन एक्ट्रेस बोल सकते हैं। अगर उनके साथ शादी करवा रहे हैं तब आपने केवल पैसा देखा, तब आपने कास्ट नहीं देखी है। ठीक बात है। अगर उसकी जॉब है तब आपने कास्ट भी देखी हो सकती है और पैसा भी देखा हो सकता है। अगर आप पैसा देख रहे हैं तो गारंटीड आप अच्छी लाइफ नहीं जी पाएंगे, क्योंकि एक्चुअल में क्या है, एक लाइफ वो जीनी है। आपने बहुत ज्यादा पैसे दिए हैं, दहेज में भी दे दिए मान लिया, आपके पास भी बहुत है, आपकी इज्जत भी बहुत है, लेकिन अगर आपने अपनी लड़की के बारे में नहीं सोचा तो आपकी सारी इज्जत खराब हो गई।
क्योंकि कई चीज़ें ऐसी हैं जो ये बताती हैं आप अपने बच्चों के साथ कैसा ट्रीट करते हैं, उसका आपको अगले जन्म में कुछ हिस्सा मिल सकता है। आप इन चीज़ों पर विश्वास नहीं करते कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी आपका प्राइम कर्तव्य बनता है, आपने उनको पाला है, पोसा है, अच्छे तरीके से उनका पालन पोषण अगर किया है तो ऐसी दिक्कत होगी नहीं। अगर ऐसी दिक्कत हुई है, कई बार ये उसी के साथ चली जाती है जो पेरेंट्स चाहते हैं। कई बार ऐसा भी हो सकता है ये घर छोड़ के भाग जाए, और ये भागने वाली सिचुएशन कब हो सकती है, या तो उसका पार्टनर बहुत अच्छा है पहली बात, या फिर अच्छा नहीं है उससे ज़्यादा ट्रस्ट है, ये बात हो सकती है, या फिर उसे पता है कि अपने पेरेंट्स मदर या फादर में से कौन कैसे हैं, अपनी लाइफ उनके जैसी न हो जाए, या फिर मदर फादर के अलावा ग्रैंड फादर या फिर ग्रैंड मदर कैसे हैं, ये कैसे ट्रीट करेंगे, क्योंकि वहां जाके तो सासू माँ हो जाएंगी और वहां दोनों हो जाएंगे, ठीक है, ससुर सास जो होते हैं, तो इसके बारे में भी सोच सकते हैं। ये सारी चीजें आपको देखनी होंगी, उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं। ठीक बात है, आप देखें ये भागने वाली सिचुएशन तब होती है तब आप किसी लड़की पे ज़्यादा प्रेशर डाल देते हो, प्रेशराइज अगर आपने किया है, ज़्यादा ज़्यादा फोर्स कर दिए, किसी लड़के से बात नहीं करनी, यहाँ नहीं जाना, वहाँ नहीं जाना, घर से बाहर जाना ही नहीं है, तो घर से बाहर नहीं जाती, सच में नहीं जाती, लेकिन उसका कई बार मन होता जाने का, लेकिन वो बाहर जब चली जाएगी, एक तो बाहर चली जाएगी, कब तक आप उसे घर पे रखोगे? दसवीं तक कर, हो सकता है आप इलेवंथ में कहीं बाहर भेज दो, हो सकता है ट्वेल्थ के बाद तो भेजना ही पड़ेगा कॉलेज में, या फिर आप चाह रहे हैं कि कॉलेज भी ऐसा हो, हम घर पे हैं और वो घर आए जाए, तो ध्यान रखना हो सकता है आपके अकॉर्डिंग वो कॉलेज में गई है, लेकिन रियल में वो कॉलेज में नहीं कहीं और गई है, तो फिर आप क्या करेंगे? उससे ज़्यादा बदनामी है, उससे अच्छा तो था आप शादी करवा देते, इंटरकास्ट होता, कम पैसे वाला होता, कोई दिक्कत नहीं थी। पहले मैं दो सिचुएशन लेके चल रहा हूं, उसके बाद मैं पांच सिचुएशन बताऊंगा टोटल, फिर उन पे एक एक करके आएंगे, ठीक है। तो उस केस में भागने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि अच्छी पेरेंटिंग आपने की है तो आपकी लड़की नहीं भागेगी, और आप उसकी भी सुने वो कैसे खुश है। अगर आप अपनी लड़की खुश नहीं रख रहे और इन दो सिचुएशन में शादी कर रहे हैं कि दूसरी कास्ट है या फिर पैसा कम या ज़्यादा है, पैसे के लिए भी आ रहे हैं, तो फिर ध्यान रखें दुनिया आपको गाली एक दिन देगी।
अगर आपने ये चीजें देखी हैं। क्यों? क्योंकि हो सकता है आपने जहां शादी करवाई है, ठीक है, वो वहां से भा-, भाग जाए, या फिर वहां से भागने की बजाय वहीं रहकर पहले जिसके साथ उसकी अटैचमेंट थी उससे बात करने लग जाए। इससे तो हो सकता है चार घर खराब हो जाएं, दो रिलेशन खराब हो जाएं, चार आदमी खराब हो जाएं, कुछ भी हो सकता है। कैसे हो सकता है? मान लीजिए एक ये और एक ये, इनकी बॉन्डिंग अच्छी थी, मेल फीमेल है, और इधर एक ये और एक ये, इनकी बॉन्डिंग भी अच्छी थी। आपने इसकी शादी जबरदस्ती इसके साथ करवा दी और इसकी मान लो इसके साथ हो गई, या फिर इसकी किसी और के साथ हो गई। तो जब ये आपस में बात करेंगे तो एक तो ये घर और एक ये घर दोनों तबाह हो सकते हैं। किस लेवल तक बात चली जाए वो अलग-अलग केस में अलग-अलग होती है। तो पहली बात आप इसकी जरूर सुनिए। अगर आपने इसकी नहीं सुनी है तो आप पेरेंट्स कैसे पेरेंट्स हैं, कैसे कह सकते हैं? आपके पास कितनी धन संपत्ति है, कितना पैसा है, कितनी इज्जत है, अगर आपने नहीं की तो कैसे कह सकते हैं? और दूसरी बात इसके मामले में ये बोली जा सकती है, जो अच्छे पेरेंट्स हैं या फिर ज़्यादा अमीर है, एक्ट्रेस, हीरोइन, हीरो, इनके जो बच्चे हैं वो आप ले सकते हैं, उनका एग्जाम्पल लेंगे। वो कास्ट नहीं देखते हैं, न पैसा देखते, क्योंकि पैसा उनके पास है। हो सकता है कोई कोई पैसा देख ले, लेकिन वो तो गारंटेड कास्ट नहीं देखते। कास्ट क्यों नहीं देखते? मान लीजिए विराट कोहली ले लेते हैं, विराट कोहली की अनुष्का शर्मा के साथ शादी हो गई, विराट कोहली और यहाँ पर है अनुष्का शर्मा, इनकी कास्ट डिफरेंट थी। क्या इन्होंने कास्ट देखी? नहीं देखी, देखनी भी नहीं चाहिए था। क्यों? क्योंकि दोनों बहुत अच्छे पहले दोस्त बने थे, या फिर दोनों का अच्छा करियर था, या दोनों के पास पैसा था। अब एक बात मैंने बोली है करियर, आपका करियर बहुत अच्छा है, आपके पास बहुत पैसा है, लेकिन आपके पास वो जीवन साथी नहीं है जिसके साथ अपने सुख दुख आप बांट सके, तब भी आपका जीवन खराब है। आपने पूरी मेहनत की है करियर के लिए, पैसा कमाने के लिए, लेकिन वो सारा बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि लास्ट में आप ये चाहते थे कि आपका जीवन अच्छा हो, आनंदमय जीवन व्यतीत कर पाए, लेकिन वो आनंद नहीं आया। अब ये जो लव है या जीवन साथी है, इसका मतलब रोमांस नहीं होता, केवल केवल रोमांस नहीं। हाँ वो ठीक है, वो कुछ टाइम के लिए है, लव एंड रोमांस कुछ टाइम के लिए चीज़ें हैं अगर शादी कर रखी है।
असल मायने में जीवन साथी का मतलब ये है, एक बेड पे रहेंगे, मतलब लव रोमांस ना सोचें, वो लड़का और वो लड़की आपस में पूरे जीवन भर एक दूसरे का साथ देंगे। एक को दिक्कत आती है तो ऑटोमेटिक दूसरा सारी दिक्कत अपनी मान के उसकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करता है। इसे जीवन साथी बोला गया है। लेकिन आज के मामले में, आज के ज़माने में कुछ चीज़ें बदल चुकी हैं। पैसे का घमंड आ गया है, या कास्ट बड़ी है ये आ गया है, हमारे पेरेंट्स ऐसे हैं ये आ गया है, हमारी इतनी इज्जत है ये आ गया है। अगर आप अपनी वाइफ की इज्जत नहीं कर सकते तो आप कैसे कह सकते हैं कि आप एक अच्छे इंसान हैं? मैं तो बिल्कुल भी नहीं मानूंगा, क्योंकि सबसे पहले आप अच्छे हैं तो अपने घर वालों का देखेंगे, फिर उसके बाहर देखेंगे। अब आप ये सोचें घर का क्यों देखा, पहले बाहर क्यों नहीं देखा? क्योंकि जब कोई इंसान छोटी उम्र में है, केवल वो घर में ही घूमता है, घर वाले ही दिखाई देते हैं, उनके साथ कुछ रिलेशन डेवलप होते हैं और उसके बाद वो बाहर जाना शुरू कर देता है और बाहर वो अच्छी चीजें सीख सकता है। ये बात आपको क्लियर हो। अब मान लो आपने करियर छोड़ के लव चुना है, तो आप अपने लव को देखिए, क्या वो अपनी जिंदगी से खुश हैं या फिर क्या वो कामयाब इंसान है। अगर मान लो उसकी बहुत अच्छी सैलरी है, बहुत अच्छी सैलरी है और इंसान भी अच्छा है, तो आप क्या देखेंगे? एक चीज आ सकती है, फिर इन दोनों में से क्या बची? कास्ट। फिर आपको कास्ट नहीं देखनी चाहिए, क्योंकि इंसान अच्छा है, सैलरी अच्छी है, बिहेवियर अच्छा है, मतलब इंसान अच्छा है तो डेफिनेटली, और सैलरी अच्छी है तो अपनी लड़की को भी खुश रखेगा। फिर आप तीसरी चीज की तरफ जा रहे हैं, तो इसमें मैं पेरेंट्स की गलती मानता हूं, क्योंकि वो खुद इसकी तरफ अट्रैक्टेड है। अगर अट्रैक्टेड नहीं है तो फिर भी आपको अपनी लड़की से पूछनी चाहिए, क्या आपकी इच्छा है, क्या आपके अगेंस्ट जा रहे हैं या आप इनके साथ हैं? फिर वो पूछना चाहिए। फिर ये सिचुएशन कभी पैदा नहीं होगी भागने वाली। ये सिचुएशन तब होती है तब लड़की को ये लगता है कि मेरे पेरेंट्स ऐसे हैं, वो मानेंगे नहीं। हो सकता है एक बार बात बताने के बाद वो ज़बरदस्ती करने लग जाए, ज़बरदस्ती उसकी शादी कहीं और करवा दे, फिर ये चांसेस बढ़ जाते हैं। और हर बच्चों को या गर्ल्स को जो शादी करने जा रही है, एटलीस्ट 18 साल कम से कम है या 19 20 है 21 है, तो उसे पता होता है कि हमारे पेरेंट्स किस सिचुएशन में कैसे डील करेंगे।
तो इस चीज़ से भागने से बचाने के लिए आपको अपनी लड़की का ध्यान रखना होगा, उससे पूछना होगा, उसे एक फ्रेंडशिप डेवलप करनी होगी और उस फ्रेंडशिप पे आपको खरा भी उतरना होगा। ये नहीं, कई पेरेंट्स मैंने देखे हैं अपनी लड़की से सब कुछ पूछ लेंगे कि बताओ क्या है, किससे बात की है, किसको चाहते हुई है, और जब पता लग जाता है फिर उस लड़के के खिलाफ हो जाते हैं कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, हमारी इज्जत मिल जाएगी मिट्टी में, ये कर दिया, गांव वाले क्या सोचेंगे, शहर वाले क्या सोचेंगे, दुनिया क्या सोचेगी। सोचने दो जो सोच रही है। अगर आपको अपना मनपसंद पार्टनर नहीं मिला, आप दूसरे के साथ जीवन व्यतीत कर रहे हैं और आप उसमें खुश नहीं हैं, तो फिर दुनिया क्या सोचेगी? फिर वो सारी बातें दुनिया के सामने आएंगी, फिर इसकी प्लस पेरेंट्स की क्या इज्जत रहेगी, ये बात सोचना। फिर ये क्या सोचेंगे, अगर इसने कहा मुझे फोर्सफुली शादी के लिए बुलाया गया था, मतलब मंडप वगैरह में जो भी है, कुछ भी कर लो, फोर्सफुली किया है तो दिक्कत पैदा होगी और सच्चाई एक दिन आ जाएगी। दूसरी बात, कुछ लोग ऐसे जो भाग चुके हैं, मान लिया भाग गए, उनके लिए चीज़ नहीं हो-, होगी तो ऐसा हो सकता है वो सोचेंगे इज्जत मिट्टी में मिल गई। नहीं, इज्जत मिट्टी में नहीं मिली है। इज्जत कैसे मिट्टी में मिल सकती है? अगर आप बाहर रह रहे हैं, मान लिया आप गांव से हैं, बड़ा शहर मान लो दिल्ली है, मुंबई है, कोलकाता, मतलब थोड़ा बड़ा शहर वहाँ है, और वहाँ आपके साथ कुछ हो गया या किसी ने कुछ कर दिया या आपकी मर्जी थी आपने कुछ कर दिया, तो फिर क्या सोचेंगे, उसके बारे में सोचिए। और अगर आप ये बात सोच रहे हैं, आपने एक कदम उठाया है और उसके बाद आप सोच रहे हैं कि अब सुसाइड की तरफ जाते हैं, अब वापस नहीं जा सकते, तो सुसाइड तो नहीं करें, क्योंकि जिंदगी है, सब कुछ है, जीवन है तो सब कुछ है, जान है तो जहान है, ये बात आपने सुनी होगी। इसकी तरफ तो आप बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि आपने ये गलती कर दी है। आपने एक देश का नाम सुना होगा, जापान। हिरोशिमा एंड नागासाकी में एक बम फेंका गया था, बिल्कुल तबाह हो गया था। वहां पर लंगड़े लुल्ले लोग, ये जैसे भी लोग पैदा होते हैं, लेकिन उस कंट्री ने आज इतनी बेहतरीन टेक्नोलॉजी डेवलप की है, साफ सफाई डेवलप की है, एनवायरमेंटल कंडीशन अच्छी की है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। पूरा वर्ल्ड टेक्नोलॉजी के लिए इन्हें जानता है और इनकी टेक्नोलॉजी बेहतरीन है और दूसरे देश इनकी टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं। लेकिन उस टाइम पर ये ख-, ख़त्म हो चुका था एक तरीके से।
एटॉमिक बम जहाँ फेंका जाता है वो तबाह हो जाता है, और ये तबाह हो गए थे, लेकिन इन्होंने फिर से उठे, हिम्मत दिखाई, कोशिश की कुछ नया करने की, कुछ अलग करने की, और इन्होंने किया। तो ये भी क्या कर सकते हैं, ये सुसाइड की तरफ नहीं, कुछ अलग कर सकते हैं। वो ये सिचुएशन है, पहले आपने लव सेलेक्ट किया है, उसके बाद आप करियर की तरफ जा सकते हैं, डेफिनेटली जा सकते हैं। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं अपने पास, और भी डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, बॉयज में ये दिक्कतें नहीं आती है बॉयज में, क्योंकि देखो अगर पैसा है तो लड़की के पैसे हमें लेने नहीं चाहिए, दहेज की बात आ सकती है, वो बात आ सकती है, चलो डिस्कस कर देते, कोई बात नहीं, ये चीज इसको एक बार रफ कर देते हैं। और जो चीज आपको लग रही है, क्योंकि इसके लिए बहुत वीडियो बनाई जा सकती है, बहुत लंबा टाइम खींचा जा सकता है, तो एक वीडियो में तो शायद पॉसिबल नहीं हो पाएगा, कोई बात नहीं, छोटी-छोटी बातें कर लेंगे। मान लीजिए ये बॉय है और ये गर्ल है। अगर पहली बात मानते हैं कि इसकी प्रॉपर्टी ज़्यादा है, बॉय की प्रॉपर्टी ज़्यादा है, इसे नंबर दो दे देते हैं, नंबर एक नंबर दो। अगर इनकी शादी करवा देते हैं, ये आएगी इनके घर, तो इसको दिक्कतें पैदा होंगी, ये डोमिनेटिंग पावर दिखाएगा ही दिखाएगा, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो दो साल बाद, चार साल बाद दिखा सकता है। पहले ये बात देख सकते हैं। अगर आपने केवल पैसे के लिए की है तो गारंटीड ये अपने पैसे की पावर दिखाएगा, मनी पावर दिखाएगा। अगर आप सच में इस इंसान को चाहते हैं या जानते हैं, कम से कम एक डेढ़ साल आपने बिताया है, या ज़्यादा टाइम भी हो सकता है, एक साल काफ़ी होता है किसी को जानने के लिए, क्योंकि हार्मोनल चेंज, बिहेवियर कैसा है, कैसे वो रहता है, कैसे दूसरों के साथ ट्रीट करता है, वो सारी बातें पता लग जाती हैं। तो ये अपनी डोमिनेटिंग पावर दिखाएगा, उस मामले में इनका रिलेशन अच्छा नहीं चल पाएगा। ये ज़्यादा डोमिनेटिंग है, ये है, इंजॉय कौन करे, लेकिन ये रिलेशन अच्छा नहीं होगा। दूसरा ये हो सकता है ये बॉय और फिर से क्या है, ये गर्ल है। अब पैसा इसके पास ज़्यादा है, गर्ल के पास, इसका घर बड़ा है, इसके फादर की है, मदर की है, या फिर ग्रैंड मदर, ग्रैंड फादर, दादा दादी, नाना नानी, कुछ भी है, इसके पास पैसे की पावर है। फिर ये जाती है, फिर इसको दब के नीचे रहना पड़ेगा, इसकी सारी बात माननी पड़ेगी। अगर इसकी माननी पड़ रही तो डोमिनेटिंग पावर कौन है, गर्ल है, फिर भी ये रिश्ता नहीं टिक पाएगा। अगर इनको आपस में लव है, अंडरस्टैंडिंग है, फिर ये रिश्ता टिक जाएगा, और इसमें भी लव है, अंडरस्टैंडिंग है, फिर ये रिश्ता टिक जाएगा। फिर वो डोमिनेटिंग पावर नहीं दिखाएगा, वो लव एंड क्या दिखाएगा, केयर दिखाएगा, केयर करने की ज़्यादा कोशिश करेगा। और अगर आपकी केयर की जा रही है तो आपकी जो लाइफ है वो हैप्पीली बीत जाएगी, हैप्पी लाइफ होगी। और हमें एक ही कोशिश करनी है, जीवन है, जन्म लिया है, मरेंगे, उसके बीच का सफ़र है और वो बहुत हैप्पीली हम बिताना चाहेंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। अब इस चीज़ का क्या सॉल्यूशन हो सकता है? बहुत सॉल्यूशन हो सकते हैं। दोनों को इक्वल भी किया जा सकता है, इक्वेट किया जाए कि धन के मामले में या कैसे भी किया जाए, या पावर के मामले में, या इसके पास मान लीजिए पैसा ज़्यादा है, मान लिया गवर्नमेंट जॉब है या अच्छी जॉब है। मैं गवर्नमेंट जॉब अकेले नहीं कहूँगा क्योंकि ज़माना गवर्नमेंट जॉब देखता है, मैं प्रेफर करूँगा प्राइवेट जॉब। प्राइवेट जॉब में भी अगर आप बिजनेस की तरफ जा रहे हैं तो आप बहुत बेहतरीन इंसान हैं, बहुत कमाल के इंसान हैं, आज के ज़माने के साथ चल रहे हैं। गवर्नमेंट जॉब वो जाते हैं जो काम नहीं करना चाहते, सच्चाई ये है। कुछ अच्छी जॉब भी है, मैं ये नहीं कहता जो देश की सेवा के लिए की जाती हैं, कुछ जॉब ऐसी है जो देश की सेवा के लिए नहीं, बस निठल्ले रहने के लिए कि जॉब लग गई, अब हमें काम करने की आवश्यकता नहीं और न हमें इतना टैलेंट है, हम आगे कुछ नहीं कर सकते, एक एक्स अमाउंट ऑफ पैसा हमारे पास आता रहे, हमारा जीवन बीत जाए, ठीक है। ये बात आप उन्हें इक्वल करने की कोशिश करेंगे, ये इसके पास जॉब है तो इसके पास क्या हो, पैसा हो। अगर इसके पास पैसा है तो ये कुछ पैसे लेके आ सकती है, जिसे हम दहेज बोलते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि दहेज देनी चाहिए, मैं ये भी नहीं कह रहा नहीं देनी चाहिए। दोनों को इस तरीके से इक्वेट करें, दोनों की जोड़ी इस तरीके से मिलाएं कि वो जीवन बहुत अच्छा हो। और जीवन अगर अच्छा है, एक दूसरे की अगर वो हेल्प कर रहे हैं, एक दूसरे की वो केयर कर रहे हैं, तो वो अपना करियर उसके बाद भी बना सकते हैं, क्योंकि हेल्प तो कर ही रहे हैं। अब जिस काम को एक कर रहा था, अब उसी काम को करने वाले दो लोग हो गए हैं, और दो लोग हैं तो डेफिनेटली सक्सेस होने के चांस बढ़ जाएंगे, डबल हो जाएंगे। और एक कभी-कभी जो हिम्मत टूटती है ना, वो हिम्मत देने वाले भी आ जाएंगे। I think ज़्यादा लंबी हो रही है वीडियो, अब किसी नेक्स्ट वीडियो में आएंगे, नेक्स्ट एपिसोड में आएंगे। आप कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा ये एपिसोड और किस मामले में आप कहना चाहेंगे इस मामले को और बढ़ा के और एक सेपरेट वीडियो बनाई जाए, उसी पे बनाएंगे। आज के एपिसोड में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।